नमस्कार मैं हो निशा आप देख रहे हैं एसिया नियूज इंडिया जम्मु कस्मीर की पूर्व मुख मंत्री और पीडीपी चीप महभुवा मुफ्ती ने एक बयान दिया है जिसे लेकर काफी चर्चाय हो रही है आपको बता दे कि उन्होंने तालिवान को लेकर केंद्र पर निशाना साधा है कि जिस असम्मु कस्मीर को अपनाया है और अपने कबजे में किया है तो वो जितनी जल्दी हो सके वो हमें वापस कर दें नहीं तो हमारे अगर सप्र कारिंतिहान चूटा तो हालत बहुत बुरा होगा और जैसा तालिवान में हो रहा है बिल्कूर वैसा ही भारत का हालत हो जाएगा जैसा तालिवानी लोग कर रहे हैं आफ़ानिस्तान के साथ वैसा ही हालत भारत का हो सकता है आप बता दे कि उनके इस बयान के बाद काफ़ी जादा चर्चाए होने लगी कई लोग उनके खिलाफ बोलने लगे ऐसे में बीचेपी के कारेकर्ता भी सामने आये और उन्होंने भी एक ट्वीट किया और ट्वीट के जरिये उन्होंने कहा कि अगर हिंदू लोग सामने आ जाये तो उन्होंने वस इतना ही ट्वीट किया था कि अगर हिंदू लोग सामने आ जाये तो उसके बाद इनके भी इस बयान पे कई सारी बाते सामने आने लगी और बहुत लोग अलग रलत रखे मामने लिकाने लगे लोग ये कहने लगे कि देश-देश की बाते हो रही थे और यहां आप हिंदुत और मुस्लिम की बात करने लगे यहां आप जाते और धर्म की बात करने लगे तो बता दे कि महभुवा मुफ्ती के इसी तल्ख तेवर के जवाब में वीजेपी सांसर्द सुब्रमन्यम स्वामी ने सवाल पूछा है कि अगर हिंदू अपना आपा खो दे तो उनके इस सवाल पर वरिष्ट पत्रकार पुन्य प्रशुन बाजपेई ने उन्हीं की राजनिती खत्म हो जाएगी पुन्य प्रशुन बाजपेई की स्टिपनी वर्ड ट्वीटर यूजर्स की खुब पर्ति कि लिए देखने को मिल रही है सुम रातुरी नाम के एक यूजर ने लिखा देश में कोई तो है जिसे हिंदू नजर आते हैं इसलिए बीजेपी का म मेहां हैं एपी नाम के एकंग्रेस और इसके एजेंस ज momento हो जाएंगे थिपक शलूजा नाम की यूजर लिखते हैं हैं तब सिर्फ क्रान्तिकारी बहुत कर्बोयूगी नाम के एकंग्रेस किराजनीती करती है। विन हिंदूत कि राजनीती करती है और कङरेस बाटला हास इंकाउंटर में आंसु बहाती है आपकी जानकाड़ी के लिए बता दे कि मैं हूँ अब मुफ्ती के बयान की बात करें तो कुल गाउं में एक सभा को संबोधित करते हुए बीडीपी चीफ ने कहा कि अफरिस्तान में तालिबान ने अमेरिका को भगाने के लिए मजबूर कि मैं तालिबान से अपील करती हूं कि ऐसा कोई काम ना करें जिससे दुनिया उनके खिलाफ हो उन्हेंने कहा कि अगर केंद सरकार जम्मू कस्मीर सांति चाहती है तो उसे आर्टिकल 370 बहाल करना होगा और बात चीस से कस्मीर मुद्धे को हल करना होगा ऐसी तमाम खबरों क के लिए बने रहे से अन्यूस इंद्या के साथ राची